Hello everyone, मैं हूं ममता, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से कलाकारी हब पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं
nagpur style tari pohe की recipe. वैसे तो पूरे महाराष्ट्र में ही poha बहुत फेमस है, लेकिन नागपुर के पोहे की बात ही अलग है, क्योंकि इस पोहे के साथ हम बनाते हैं बहुत ही स्पेशल एक तरी जो इस पोहे का टेस्ट ही बदल देती है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, आप इसको ज़रूर ट्राई करना और बनाने में बहुत ही आसान है, सिंपल है एकदम। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर देना, आगे शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भी interesting videos के लिए। चलते हैं वीडियो की तरफ।
ये लिया है मैंने काले वाला बॉइल्ड चना और ये लगभग एक कटोरी चना था जिसको मैंने रात को अच्छे से वॉश करके और भिगो कर रख दिया और सुबह दो से तीन कटोरी पानी डालकर चार से पाँच सीटी लगाकर इसको बॉईल कर लिया है। और चने और पानी को हमने अलग-अलग कर दिया, इस पानी को बाद में यूज़ करेंगे। यहाँ एक कढ़ाई ली है, उसमें दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने पर जीरा डालेंगे। जीरा चटकने के बाद इसमें थोड़ा सा सरसों के दाने डाल देंगे और ये भी चटक जाएगा। तब दो बारीक कटे प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें लगभग एक मिनट तक भूनना है। और अब हमें डालना है इसमें जो सूखा नारियल होता है ना, उसको कद्दूकस करके डाल दें। एक मिनट तक इसको रोस्ट करें और फिर इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। और इसके पक जाने के बाद इसमें डालेंगे हम दो बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक बड़ा चम्मच नॉर्मल जो लाल मिर्च जो हम नॉर्मली खाते हैं, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और आधा बड़ा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। इसको अच्छे से पका लेंगे, बस मसालों को जलने ना दें। और तभी हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मसालों को बिल्कुल भी जलने ना दें। और फिर इसमें डाल देंगे हम अपने बॉईल किए हुए चने और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। चनों को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करें, लगभग एक मिनट तक इसको पकने दें। और तभी हम डाल देंगे इसमें जो हमने अलग पानी निकाला था चनों का, वो इसको अब हम यूज़ करेंगे। और बस मिक्स करके इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल दें और नमक आप कम ज़्यादा कर सकते हैं स्वाद अनुसार। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर के स्लाइसेस। इनको हमने ज़्यादा पतला स्लाइस नहीं किया है, मीडियम साइज़ का रखा है और ये बहुत ज़रूरी है इस करी में, आप ज़रूर डालें इसको। और बस इसको बॉईल आने दें। चलते हैं अपने दूसरे स्टेप की तरफ, पोहे की तैयारी की तरफ। और यहाँ हमने एक इस तरीके से एक छलनी ली है और इसमें हम क्या करेंगे, poha डालेंगे। और ये poha है लगभग दो बड़ा कटोरी, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और बस इसको हम इस छलनी में ही वॉश करेंगे। इसको हमें अलग से ऐसे भिगोना नहीं है पानी के अंदर, ऐसे वॉश करना है। ये एक सीक्रेट टिप है पोहे को चिपकने से बचाने के लिए। और बस इस पानी को ऐसे निकाल लें, पानी को हटा दें और इसको पोहे को अलग से ऐसे रख दें एक साइड में, लगभग दस मिनट के लिए रख दें।
तो चलिए अपनी तरी को देखते हैं। तरी बनकर रेडी हो गई है। ऐसे ही तरी होनी चाहिए, गाढ़ी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब यहाँ लिया है मैंने एक कढ़ाई, दो बड़ा चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल के गर्म होने पर हम मस्टर्ड सीड डाल देंगे, सरसों के दाने लगभग वन टीस्पून और हाफ टी स्पून हींग डाली है। और बस बारीक कटी हरी मिर्च डाली है एक मैंने, और थोड़ा सा करी पत्ता डाला है। आप करी पत्ता ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो, पर करी पत्ता आप ज़रूर डालें, इससे पोहे में बहुत अच्छी खुशबू आती है। अभी हमने ये आधा कटोरी मूँगफली ली है, छोटे वाली जो कटोरी होती है वो है, और इसको हम रोस्ट कर लेंगे इसके साथ ही। इससे क्या है, मूंगफलियाँ ज़्यादा जलेंगी भी नहीं इस तरीके से अगर आप करेंगे तो। थोड़ा सा पकाएं। अब हम डाल देंगे इसमें एक छोटा प्याज कटा हुआ। इसको बिल्कुल बारीक भी नहीं काटना, मीडियम मीडियम साइज़ का काट लें। और इसको थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें डालेंगे हम एक आलू, और जिसको मैंने बहुत बारीक भी नहीं काटा है और बहुत मोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ का कट कर लें ताकि ये पक सके, इतना ही कट करें। और बस इसको प्याज के साथ हम पका लेंगे। आलू के पक जाने के बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। गैस का फ्लेम आप कम ही रखें। अच्छा, अब मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डाला है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आप कम तीखा खाएँ तो। बस इसको अच्छे से पका लेंगे, लगभग एक मिनट लगेगा। और तब इसमें डाल देंगे हम अपना poha. ये देखिए हमारा poha कितना खिला खिला है, बिल्कुल भी आपस में नहीं चिपकेगा। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, कई बार poha ऐसे चिपकने लग जाता है। और इसमें ऊपर से डाल दें आप आधा नींबू और आधा छोटा चम्मच इसमें मैंने चीनी डाल दी है। आप चीनी डालना स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद ना हो तो। और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। आप नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। और बढ़िया से इसको मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए poha बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अगर आप पोहे को जब हमने भिगोया वो स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका poha बिल्कुल नहीं चिपकेगा, बहुत ही बढ़िया खिला खिला poha बनेगा। और अब डाल देंगे हम इसमें बारीक कटा हरा धनिया। हरा धनिया आप इसमें खूब सारा डालें, बहुत अच्छा लगता है पोहे में हरा धनिया। और बस इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, अगर आपका poha थोड़ा सा सूखा सूखा लगे ना आपको, तो इसमें थोड़ा सा पानी का छींटा लगा दें, poha बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा।
तो लीजिए poha बनकर रेडी है और तरी हमारी पहले ही बन गई थी। अब करते हैं इसको सर्व। अब nagpur style poha बनाया तो सर्व भी नागपुर स्टाइल करेंगे। तो प्लेट में पहले poha डालेंगे, जितना भी आपको चाहिए उतना poha डाल लें। और ऊपर से हम इसमें डालेंगे बिल्कुल बीच में हमारी स्पाइसी तरी, और ये जितनी आपको डालनी है उतना डाल लें। और ऊपर से डालें हम बारीक कटा प्याज और थोड़ी सी सेव। और अब दोबारा से हम इसमें डालेंगे ऊपर से हमारी फिर से तरी, और तरी में हम जो ने जो टमाटर डाला था ना वो ज़रूर डालें बीच में। और ये लीजिए बन गया हमारा nagpur style poha.
बहुत ही बढ़िया लगता है ये खाने में। जो हमने इसके साथ तरी बनाई है इससे तो इसका टेस्ट ही बदल जाता है। वैसे आप अगर तरी ना बनाना चाहें तो सिंपल ये poha भी बनाकर खाएंगे तो भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो आप अपने घर पे इस तरी पोहे को ज़रूर ट्राई करके देखना, इस तरी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.